नमस्का दोस्तों, आव सीके चैनल में आपका स्वागत है मैं आज ये खुबसूरा सा जाली पैटर्न लाई हूँ जिसे आप किसी भी लेडिस प्रोजेक्ट में डाल सकते हैं चाहें कार्डिगन में, चाहें जैकेट में, कूर्टी में, टॉप में, श्रग में, शॉल में, स्टॉल में चाहें किसी भी मंचा है प्रोजेक्ट में आप इसे डाल सकते हैं इसे बनाना भी बहुत आसान है और बहुत जल्दी बन के त्यार होता है इसे बनाने के लिए 12 के multiple फंदे चाहिए और 3 फंदा extra मैं design यहीं से शुरू कर रही हूँ आप इसे पहली line समझे तो पहली line और सामने से पहला फंदा या तो सीधा बुन ले या फिर slip कर ले फिर उन अपनी ओर करेंगे और 2 फंदे को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए 2 का एक कर लेंगे सीधा बुनते हुए फिर उन अपनी ओर लेंगे 2 फंदे को एक साथ लेंगे और back loop से एक सीधा फंदा बना लेंगे जाली दिया और 2 का एक किया फिर उन अपनी ओर करेंगे 2 फंदे एक साथ लेंगे और बैक लूप से एक सीधा फंदा बनाएंगे हमने छे फंदे को दो-दो फंदे लेकर दो का एक किया है और उसके पहले जाले दे दिया है अब बारह फंदे सीधा बनेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारह और बारह अब दो फंदे को एक साथ लेंगे और एक सीधा फंदा बनाएंगे फिर उन अपनी और करेंगे फिर दो फंदे को एक साथ लेंगे और एक सीधा फंदा बनाएंगे फिर उन अपनी और करेंगे और एक फंदा सीधा फिर उन अपनी और करेंगे और दो फंदे को एक साथ लेंगे और बैक लूप से एक सीधा फंदा बनाएंगे फिर उन अपनी और करेंगे दो फंदे को एक साथ लेंगे बैक लूप से एक सीधा फंदा बनाएंगे फिर उन अपनी ओर करेंगे दो फंदे को एक साथ लेंगे और बैक लूप से एक सीधा फंदा बनाएंगे फिर बारा फंदे सीधे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नौ, दस, ग्यारा, बारा बारा फंदा सीधा बनने के बाद दो फंदे को एक साथ लेंगे दो का एक कर लेंगे सीधा बनते हुए फिर उन अपनी ओर करेंगे दो फंदे को एक साथ लेंगे और सीधा बनते हुए दो का एक कर लेंगे फिर उन अपनी ओर करेंगे और लास्ट फंदा सीधा और जाली बनने से इधर एक फंदा बढ़ गया है अब उन अपनी ओर करेंगे दो फंदे को एक साथ लेंगे और जाली देटे हुए बैक लूप से एक सीधा फंदा बनाएंगे फिर उन अपनी ओर करेंगे दो फंदे को एक साथ लेंगे और बैक लूप से एक सीधा फंदा बनाएंगे फिर उन अपनी ओर करेंगे दो फंदे को एक साथ लेंगे और बैक लूप से एक सीधा फंदा बनाएंगे तो हमने यहाँ पे तीन जालिया बनाई है और छे फंदे का तीन किया है अब फिर दस फंदा सीधा बुनेंगे यह एक फंदे साइट से कम हो जाने से अब यहाँ पे तस फंदे बचे हैं तो दस फंदे सीधा बुने के बाद दो फंदो को एक साइट लेंगे और एक सीधा फंदा बनाएंगे यहाँ दो का एक किया इसलिए उन अपनी ओर करके जाली देना होगा फिर दो फंदे एक साइट लेंगे और जाली देते हुए एक सीधा फंदा बनाएंगे फिर उन अपनी और करेंगे दो फंदे एक साथ लेंगे और जाली देते हुए एक सीधा फंदा बनाएंगे तो हमने तीन जाली इधर दी है और तीन जाली इधर दी है अब उन अपनी और करेंगे और तीन फंदा सीधा बनाएंगे एक, दो, तीन फिर उन अपनी और करेंगे दो फंदे को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए दो का एक करेंगे फिर उन अपनी और करेंगे दो फंदे को एक साथ लेंगे जाली देते हुए दो का एक करेंगे फिर उन अपनी और लेंगे दो फंदे को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए दो काई को अब पिछली बार हमने यहाँ पे बारा फंदे बनाया थे इस बार दो फंदे साइट से कम हो जाने से अब बीच में दस फंदे रह गए तो दस फंदा हम सीधा बुन लेंगे तो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस तस फंदे सीधा बुनने के बाद दो फंदो को एक साथ लेंगे एक सीधा फंदा बनाएंगे उन अपनी और करेंगे अब यहाँ पे हमने दो काई किया है तो फंदे को बलेंस करने के लिए उन अपनी और करेंगे यानि यहां हमें जाली देना है तो उन अपनी ओर किया दो फंदे को एक साथ लिया और जाली देते हुए सीधा फिर उन अपनी ओर किया दो फंदे को एक साथ लिया जाली देते हुए सीधा फिर उन अपनी ओर किया तीन पंदा सीधा बन लेंगे दो तीन पिर उन अपनी ओर करेंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे और बैक लूप से एक सीधा बना लेंगे यहां पर देखिये देखिये दिजाइन थोड़ा इसपस्ट होना शुरू हो गया है अब यहाँ पे आठ फंदे हम सीधे बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ फिर दो फंदे को एक साथ लेंगे सीधा बुनते हुए दो का एक का लेंगे फिर उन अपनी ओर लेंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे और सीधा बुनते हुए दो का एक फिर उन अपनी ओर लेंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे और सीधा बुनते हुए दो का एक करेंगे फिर उन अपनी ओर करेंगे और पांच फंदा सीधा एक, दो, तीन, चार, पांच यहां पे फंदे घड़ते जा रहे हैं और यहाँ पे फंदे बढ़ते जा रहा है फिर उन अपनी और करेंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे और बैक लूप से एक सीधा फंदा बनेंगे फिर उन अपनी और करेंगे दो फंदे को एक साथ लेंगे बैक लूप से एक सीधा फंदा फिर उन अपनी ओर करेंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे और बैक लूप से एक सीधा फंदा बनाएंगे फिर आठ फंदे सीधे एक दो तीन चार पाँच छे साथ आठ फिर दो फंदे को एक साथ लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए एक सीधा फंदा बनाएंगे फिर उन अपनी ओर करेंगे यहाँ पे हमने दो काएक पहले किया है और जाली बाद ने बनाया है जब हम जाली को दहनी ओर ले जाएंगे तो दो काएक करने के बाद उन अपनी ओर करेंगे और इस साइड में जब हम जाली को बाई ओर ले जा रहे हैं तो उनको पहले हम अपनी ओर कर ले रहे हैं तब दो फंदे को एक साथ लेके सीधा बना है उन अपनी और किया, दो फंदे को एक साथ लिया, एक सीधा फंदा बनाया, अब यह उन जो है, दो फंदा जो हमने यहाँ पर किया था, यह उसके लिए है, फिर उन अपनी और करेंगे, दो फंदे को एक साथ लेंगे, और जाली देते हुए, एक सीधा फंदा बना लेंगे, अब यहाँ पे हमने दो को एक किया था, अब इस फंदे को बैलेंस करने के लिए अब हम उनको अपनी ओर कर लेंगे, और शेस याने तीन फंदे हम जाली देते हुए सीधा बना लेंगे, जब हम दाहिनी ओर मोड रहे हैं, तो दो का एक पहले कर रहे हैं, और जाली बाद में दे रहे हैं, और जब हम बाई और जाली को मोड रहे हैं, तो पहले हम उनको अपनी ओर कर ले रहे हैं, उसके बाद दो का एक कर रहे हैं, इस बात का हमें ध्यान देना होगा, और रॉंग स फंडे सीधा बनेंगे , एक , दो, तीन , और चाल , फिर उनहे अपनी ओर करेंगे , दो फंडे कू एक साथ लेंगे , और जाली देते हुए हैं दो काईक करेंगे , अब देखिए यह जाली इस बाई और घुम रही है , तो इसे बनाने के लिए उनको पहले अपनी और कर लेंगे तब दो फंदो को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए दो काएक करेंगे उन अपनी और करेंगे हमको इधर की तरफ बाई और घुमाना है जाली को इसलिए उन अपनी और करेंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए दो का एक कर लेंगे फिर छे फंदा सीधा एक, दो, तीन, चार, पांच, छे अब हमको जाली ताइनी ओर ले जाना है तो पहले हम दो फंदे को एक साथ लेते हुए दो का एक कर लेंगे अब इसके बाद हम उनको अपनी ओर करेंगे यानि अब हम इस फंदे को बैलेंस करने के दो का एक किया तो एक फंदा घट गया इसको बैलेंस करने के लिए अब हम उनको अपनी ओर करेंगे अब हमको फिर नेक्स्ट दो फंदे को एक करना है तो दो फंदे को एक किया जाली देते हुए दो का एक फिर उन अपनी ओर करेंगे और दो फंदे को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए दो का एक करेंगे अब देखें यहाँ पे हमने 6 फंदे घटाए हैं और जाली 2 पड़ी है यानि कि हमें 1 जाली और यहाँ पे जो 2 हमने किया है उसके लिए 1 जाली और देना होगा तो उन अपनी और करेंगे और 7 फंदे को जाली देते हुए सीधा बना देंगे 1, 3, 4, 5, 6, 7 यहां फंदे घटते जा रहा है और यहां पर फंदे बढ़ते जा रहा है यह जाली जो है वो दोनों दो साइड में बाहर की तरफ जा रहा है तो यहां फंदे बढ़ रहा है और यह जाली जो है वो अंदर की तरफ आ रहा है तो यहां फंदे घट रहा है अब फिर देखिए ज जाली बाई हो जारी है तो पहले हम उनको अपनी ओर कर लेंगे और तब दो फंदो को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए दो का एक किया नेक्स्ट हमको दो फंदो को एक करना है तो उन अपनी ओर करेंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए दो का एक किया फिर हमको दो फंदो को एक करना है तो उन अपनी ओर करेंगे और जाली देते हुए दो फंदे को एक करेंगे उसके बाद छे फंदा सीधा दो चार पांच और छे अब हमको ये जाली दाहिनी और मोड़ना है तो पहले हम दो फंदो को एक कर लेंगे और तब उनको अपने और करेंगे नेक्स दो फंदो को हमको दो काएक करना है तो दो को एक कर लिया और तब उनको अपने और करेंगे ए इनको हम सीधा बन लेंगे जाली देते हुए और wrong side से सबी फंदे उल्टे 9th row और front side 5 फंदा सीधा बुन लेंगे 1, 2, 3, 4, 5 फिर उन अपनी और करेंगे 2 फंदो को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए 2 का एक करेंगे फिर उन अपनी और लेंगे 2 फंदो को एक साथ लेंगे जाली देते हुए दो का एक कर लेंगे फिर उन अपनी ओर लेंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए दो का एक कर लेंगे अब चार फंदा सीधा बनाएंगे एक, दो, तीन, चार फिर दो फंदो को एक साथ लेंगे दो का एक किया, सीधा बनाते हुए और फिर उन अपनी और करेंगे फिर दो फंदो को एक साथ लेंगे और जाली देते हुए दो का एक करेंगे फिर उन अपनी और देंगे और दो फंदो को एक साथ लेते हुए जाली देते हुए दो का एक करेंगे फिर उन अपनी और करेंगे और नौ फंदा जाली देते हुए सीधा बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नौ तो हर सीधी लाइन में यहां फंदे घटते जाएंगे और यहां पे फंदे बढ़ते जाएंगे यहां पे घटते हुए फंदे खतम हो जाएंगे यानि यहां देखिए एक भी फंदा नहीं बचा है ऐसे आजाएगा और यहां पे बढ़ते हुए एक से बढ़ते हुए यह तेरा हो जाएगा तो मैं आपको करके दिखाते हूँ ग्यारवी लाइन और सामने से साथ फंदा सीधा बुन लेंगे एक दो तीन चार पाँच छे साथ फिर उन अपनी और करेंगे दो फंदे को एक साथ लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए बैक लूप से एक सीधा फंदा बनाएंगे फिर उन अपनी और करेंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे और बैक लूप से एक सीधा फंदा बनाएंगे अब देखिए यहाँ पर फंदे घड़ते हुए अब हमारा पास यहाँ बारा फंदे थे और अब घड़ते हुए दोनों डिजाइन एक पास आ गया है अब दो फंदो को एक साथ लेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए एक सीधा फंदा बनाएंगे दोनों डिजाइन एक पास आ गया है उन अपनी और करेंगे दो फंदो को एक साथ लेंगे जाली देते हुए दो का एक करेंगे सीधा बनाते हुए और अब यहां पर देखिए एक फंदा था और दोनों और से जाली यह छे जाली बढ़ी है एक दो तीन चार पाथ छे तो छे फंदे इधर से और छे फंदे इधर से बढ़ गया है और अब बीच में तेरा फंदे आ गया है तो उन अपनी और करेंगे और तेरा फंदा सीधा बनेंगे और फिर उन अपनी और करेंगे और जाले देते हुए दो दो फंदों को एक साथ ले के बुनते चले जाएंगे फ्रैंस डिजाइन स्पस्ट हो गया होगा यहाँ पे 12 फंदे थे 6 डिजाइन बनने के बाद यहाँ पे जब सात्मा जाली हम बना रहा है तो सारा यह फंदा घट गया है और दोनों डिजाइन पास पास आ गया है और यहाँ पर बढ़ते हुए 13 फंदे थे और सात्वा जाली बनने के बाद यहाँ पर 15 फंदे हो जाएंगे देखें बीच वाला डिजाइन ऐसे आएगा और साइड वाला डिजाइन इस तरह आएगा देखें फ्रंस 14 लाइन का यह रिपीटे डिजाइन है और डिजाइन बनके तयार है सामने से यह ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा डिजाइन बहुत ही आसान है और बनने के बाद बहुत ही खुबसूरत लगए गहाँ इनी 14 लाइनों को 14 लाइन बनाने के बाद फिर पहले लाइन से हम डिजाइन शुरू कर देंगे और पैटर्न एक के उपर एक ऐसे जाली बनता चला जाएगा और एक खुबसूरत सा पैटर्न त्यार हो जाएगा तो फ्रेंस डिजाइन आपके सामने है यदि आपको अच्छा लगा हो तो आप इसे अपने स्वेटर में बनाईए इसे लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए डिजाइन को अपने दोस्तों में अपने रिष्टेदारों में शेयर कीजिए बेल आइकन प्रेस कीजि प्रूऊब कीजिएर